इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Monocef 200 टैबलेट को खाने के साथ लेना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। डॉट। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटीबायोटिक का कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए। जब तक आप पूरा न कर लें, तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इन्फेक्शन वापस आ सकता है। यह दवा फ्लू या सर्दी जैसे वायरल इन्फेक्शन के लिए काम नहीं करेगी। जरूरत न होने पर भी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करने से यह भविष्य में होने वाले संक्रमण के लिए कम प्रभावी हो सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में रैश, मिचली आना और डायरिया दस्त शामिल हैं। इस दवा को भोजन के साथ लेने से बदहजमी और पेट की खराबी से बचने में मदद मिल सकती है। अगर ये साइड इफेक्ट आपको परेशान करते हैं या आप चिंतित होते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक्स से एलर्जी है या किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। डॉक्टर की सलाह अनुसार इस दवा का इस्तेमाल गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान करना सुरक्षित माना जाता है। यह आपकी दृष्टि को धुंधला कर सकता है या इससे आपको नींद और चक्कर आ सकते हैं। इन लक्षणों के महसूस होने पर वाहन न चलाएं। Monocef फोर टैबलेट के लाभ। Treatment of bacterial infections. Monocef 200 tablet आपके शरीर में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारता है। डॉट। इस दवा का इस्तेमाल कई अलग अलग प्रकार के संक्रमण जैसे मस्तिष्क, मेनिंजाइटिस, फेफड़ों, न्यूमोनिया, कान, पेशाब, मूत्र मार्ग, हड्डियां और जोड़ों, त्वचा, रक्त और हृदय के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा आमतौर पर आपको कुछ दिनों के अंदर बेहतर महसूस कराती है, लेकिन आपको इसे बताए गए अनुसार लेते रहना चाहिए, चाहे आप बेहतर महसूस कर रहे हों। समय से पहले बंद करने पर इन्फेक्शन फिर से वापस आ सकता है और फिर इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। Monocef फोर टैबलेट के साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Monocef फोर के सामान्य साइड इफेक्ट। रैश, मिचली आना, डायरिया, दस्त। Monocef फोर टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Monocef 200 टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।